नवस्कार मैं प्रिया राज राप देख रहें एक निउस 24 बिहार के मुख्य मंत्री यानि नितिस कुमार के बेटे निशान कुमार को लेकर जिस्ता से आए दिन राजनीती में भगदर मौची थी लोगों का कहना था कि उनके बेटे यानि की निशान कुमार अपने पीता जी यानि की कहा जायत नितिस कुमार के समर्थन में उतरेंगे हलाकी वो भी अब राजनीती में एंट्री मारेंगे जिसना से आए दीन विहार के मुख्यमंती नितिस कुमार लालू यादो परिवार को टार्गेट कर रहे थे जिसना से वो तिजश्वी यादो और तेज प्रताप पर कटास करते हुए नजर आ रहे थे उनका कहना था कि पूरा लालू परिवार अपने बेटे और बेटियों को जिसता से राजनीती दोरे में उतार रहे हैं राजनीती के छेतर में आगे बढ़ा रहे हलाकि लोगों को उमीद थी कि श्रीम नीतिस अपने बेटों को भी राजनीती में उतार देंगे लेकिन आपको बता दे कि निशान कुमार ने मीडिया कर्मियों के सामदे बाचीत के दोरा ने बहुत बड़े खुलासी कर दिये है उनका कहना है कि मेरे पिताजी राजनीती में बने हुए है हलाकि 2005 से अब तक मेरे पिताजी ने बिहार के लोगों के लिए बहुत कुछ किया है और मैं उनसे सीखता भी हूँ जिसता से मेरे पिताजी का मेरे उपर आशिवाद है मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं राजनीती में आऊ हलाकि मुझे पढ़ाई का सुख है मैं पढ़ता हूँ मुझे किताब पढ़ना पसंद है मैं ज़्यादा किर्तन और भजन में रहता हूँ जिसता से मुझे हरे राम का गाना भी सुनना काफी पसंद है जिसता से मैं भजन सुनता हूँ हलाकि मेरे पिता जी भी चाहते हैं कि मैं राजनीती में आओ जिसता से वो भी मुझे राजनीती की बाते बताया करते हैं आए दिन जब हम चाय पर बैठते हैं तो मेरे पिता जी मेरे मन को और मेरे दिल को टटोलते हैं हलाकि कि मैं किस स्वे में जा रहा हूं लेकिन मैं साथ तोर पे कहना चाहूंगा कि राजनीती में जिसतार से मेरी दिल्चस्पी है या जो भी है इसे लेकर उन्होंने बहुत बड़ा खुलासा किया है तो आई हम आके भी समझ करते हैं कि और क्या कुछ कहते हैं बिहार के मुख्य मंत्री के बेटे यानि की नीतिस कुमार के बेटे निशान्त कुमार राजनीती से दूर होकर अध्यात्म की राह पर चलना पसंद करते हैं और मीडिया से दूर रहने वाले निशान्त ने पटना के बजार में स्पीकर खरिकते समय बताया कि वे राजनीतिक में शामिल नहीं होंगे और अपना जीवन आध्यात्मिक्ता के लिए समर्पित करेंगे वे इंजिनियर हैं और BIT मेसरा से ग्रेजुएट भी हैं इतना ही नहीं आपको बता दे कि बिहार के मुख्यमंती निटिश कुमार के बेटे निशान्त कुमार राजनीती में नहीं बलकि आध्यात्म की राह पर चलना चाते हैं और हाली में पट्टा के एक दुकान पर स्पीकर खरिकते समय निशान्त ने मीडिया से बाचीत के दोरान ये इच्छा जताई कि निशान्त ने अपने पिता की राजनीतिक विरासत को संभालने को लेकर असपर संकेट देते हुए भविश्य की योजनाव के बारे में भी ज रहाएंगे हलाकि निशान्त ने फिलाल इस तरह की चर्चा को विराम देने की कोशिश की और निशान्त ने बताया कि मैं वो मुबाइल में हरे राम हरे कृष्णा सुनते हैं लेकिन उसमें अवाज सही नहीं आती इसलिए इस पीकर खरिदने बजार पहुंचे हैं ताकि सं आंदाए वही निशान्त ने इस्परेस्ट किया कि वह अपने पिता की तरह राजनीती में नहीं जाएंगे उन्होंने ये भी कहा कि वह अधियाग्म की राह पर चलना चाहते और जीवन भर इसे समर्पित रहेंगे वही निशान्त राजनीतिक समार हो और सोसल मीडिया से भी दूरी बनाये रखते हैं आपको बता दे कि नितिस कुमार के परिवार की राजनीति से कोई लेना देना नहीं है वही निशान्त उनके एकलौते बेटे हैं और BIT मेसरा से ग्रेजुएट हैं वह अपने पिता की तरह इंजीनियर हैं लेकिन राजनीति में उनकी कोई रूची नहीं है निशान्त के इस ब्यान के बाद साफ हो गया है कि आने वाले समय में सीम नितिस के परिवार का कोई सदस सक्रिये राजनीति में आने को इच्छुक नहीं है तो जैसा कि भी आप दें सुना कि किस तरह से बिहार के मुख्य मंत्री यानि की नितिस कुमार के बेटे निशान्त कुमार ने मेडिया कर्मियों के समख छपनी बातों को जाहिर किया है उनका कहना है कि वो अध्यात में ज्यादा भरुसा करते हैं और उन्हें भजन किर्तन सुनना पसंद है और जिसता से वो ग्रेजुएट भी है जिसता से वो पढ़े लिखे है और इंजीनियर भी है तो उन्हें राजनीती में आने की कोई रूची नहीं है रहा बात लोगों की और कई नेताओ की तो इंडिया के कई नेता चाहते थे और जद्यू के कि उनके बेटा है यानि की नितिस कुमार के बेटा राजनीती में और अपने पिता जी का हाथ पकड़के इस राजनीती को आगे बढ़ा है हलाकि निशांत ने जिसतार से अपने बातों को जाहिर किया है इससे साथ पता चलता है कि उन्हें राजनीती में कोई भी रूची नहीं है हलाकि वो अपने पढ़ाई में ध्यान देंगे और जिसतार से उन्हें जिस चीज में रूची है वो वही करना पसंद करेंगे यानि जो अटकले लगाई जा रही थी जो सियासी मामलों में गर्माहट हो रही थी कि बिहार के सत्ता में नए चेहरे आएंगे जिस तर से लालू परिवार से उनके बेटे तजश्वी यादो आई दीन बिहार में जिस तर से बोलबाला करते हैं और चर्चे में बने रहते हैं लोगों को उमीद थी कि निशान्त कुमार उन्हें टकर देने के लिए सियासी मामलों में उतरेंगे लेकि निशान्त अपने पैर खुद से पीछे कर लेते हैं तो देखना दिलचस्ट रहेगा कि श्रीम नीतिस अकेले इस राह तर कब तक लड़ते रहते हैं हलाक आप हमें यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे यूटूब चैनल एक निश 24 को सब्सक्राइब फॉलो जरूर कीजेगा धन्यवाद